हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि हम राष्ट्रीय आंदोलन पढ़ रहे थे और राष्ट्रीय आंदोलन में हमारा राष्ट्रीय आंदोलन का दूसरा चरण चल रहा चल रहा है तो उसी कड़ी में हम आज देखेंगे मुस्लिम लीग। तो एक मुस्लिम प्रतिनिधि मंडल था जो कि सर आगा खां के नेतृत्व में शिमला में गवर्नर जनरल मिंटो द्वितीय से मिलता है एक अक्टूबर 1906 को। और इस प्रतिनिधि मंडल का जो जनक था वो अलीगढ़ कॉलेज का प्रिंसिपल आर्च बोल्ड था। 30 दिसंबर 1906 को ढाका में <clears throat> मुस्लिम लीग की स्थापना हुई। मुस्लिम लीग के संस्थापक थे सलीम उल्लाह खान और इसके प्रथम अध्यक्ष थे वकार उल मुल्क। 1908 ईस्वी में सर आगा खां को इसका स्थायी अध्यक्ष बनाया गया और 1908 का जो अमृतसर अधिवेशन हुआ था मुस्लिम लीग का, उसमें मुस्लिम लीग ने पृथक निर्वाचन की मांग की थी। अब हम देखेंगे 1909 का भारत परिषद अधिनियम। इस 1909 के भारत परिषद अधिनियम को मार्ले मिंटो सुधार भी कहते हैं। मार्ले भारत सचिव थे, भारत सचिव इंग्लैंड में होता था और मिंटो गवर्नर जनरल भारत का गवर्नर जनरल था। तो इन दोनों के कारण इसे मार्ले मिंटो सुधार भी कहा जाता है। अब इस भारत परिषद अधिनियम या इस मार्ले मिंटो सुधार के कारण निम्न थे। पहला तो कि अट्ठारह के सुधारों को लंबा समय बीत चुका था और कांग्रेस अब सुधारों की मांग कर रही थी। ब्रिटिश सरकार हिंदू मुस्लिम एकता को समाप्त करना चाहती थी और सुधारों के माध्यम से नरमपंथियों को संतुष्ट करना चाहती थी। ये हम पहले देख ही चुके हैं कि कांग्रेस अब तक दो दलों में विभाजित हो चुकी थी 1907 में नरमपंथी और गरमपंथी। ब्रिटिश सरकार क्रांतिकारी आंदोलन के प्रभाव को समाप्त करना चाहती थी। तो 1909 के भारत परिषद अधिनियम के क्या क्या प्रावधान थे वो हम देखते हैं। पहला प्रावधान कि केंद्रीय जो विधान परिषद थी इसमें सदस्यों की संख्या बढ़ाई गई। अब उनहत्तर सदस्य ही थे जिनमें से नौ स्थायी और साठ अतिरिक्त सदस्य होते थे। गवर्नर जनरल की जो कार्यकारी परिषद थी उसमें भी एक भारतीय सदस्य होगा। तो ये जो गवर्नर जनरल की जो कार्यकारिणी थी या कार्यकारी परिषद थी, इसमें जो भारतीय प्रथम सदस्य बना वो था सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा। जो प्रांतीय विधान परिषद थी उनमें भी सदस्यों की संख्या बढ़ाई गई, जैसे बंगाल, मद्रास, बॉम्बे और यूपी। यहाँ की प्रांतीय विधान परिषद में 50 सदस्य और पंजाब, बर्मा और असम यहाँ की विधान परिषद में 30 सदस्य रखे गए। विधान परिषद के सदस्यों को पूरक प्रश्न पूछने का अधिकार दिया गया। वे लोग बजट पर बहस कर सकते थे, लेकिन बजट पर मत विभाजन नहीं करवाया जा सकता था, यानी वीटो नहीं करवाया जा सकता था।
इन विषयों से संबंधित प्रश्न नहीं पूछे जा सकते थे। विदेशी मामले, देशी रियासतें, रेलवे, ऋण और ब्याज, इनके अलावा अदर विषयों पर प्रश्न पूछे जा सकते थे। मुस्लिमों को पृथक निर्वाचन दिया गया। यह अंग्रेज़ों की फूट डालो राज करो की नीति थी। भारत परिषद में भी एक भारतीय सदस्य की नियुक्ति की जाएगी, ऐसा प्रावधान किया गया। हालाँकि पहले भी भारतीय सदस्य होते थे, लेकिन अब यह अनिवार्य कर दिया गया था। 1907 में जो भारत परिषद थी, उसमें दो भारतीय सदस्य थे, सैयद हुसैन बिलग्रामी और के जी गुप्ता। 1909 के अधिनियम की क्या कमियाँ थी? पहला तो ये कि मुस्लिमों को पृथक निर्वाचन देने से देश में सांप्रदायिकता फैली और जो कालांतर में द्विराष्ट्रीय सिद्धांत में बदल गई और देश का विभाजन हुआ भारत और पाकिस्तान। सामान्य मतदाता और मुस्लिम मतदाता के बीच अंतर रखा गया था। सामान्य मतदाता पहले प्रांतीय विधान परिषद के सदस्यों को चुनता था और वे केंद्रीय विधान परिषद के सदस्यों को चुनते थे, जबकि मुस्लिम मतदाताओं को ये अधिकार दिया गया कि वो सीधे ही केंद्रीय विधान परिषद के सदस्यों को चुन सकते थे। तो इनमें ये भेदभाव बढ़ता गया, जिसके कारण लोग मतदाताओं में असंतोष था। सामान्य और मुस्लिम मतदाताओं के बीच ही असंतोष का कारण बना। गवर्नर जनरल की जो कार्यकारी परिषद थी, उसमें भारतीयों को उचित प्रतिनिधित्व नहीं दिया गया था, केवल एक व्यक्ति को ही उसमें रखा गया था। चौथा कारण ये रहा कि सदस्यों को पूरक प्रश्न पूछने का अधिकार तो दिया गया था, लेकिन अभी भी जो वित्त संबंधी मामले थे उनमें सदस्य पूरक प्रश्न नहीं पूछ सकते थे। गवर्नर जनरल के पास वीटो और अध्यादेश की शक्ति होती थी, वो किसी भी निर्णय को बदलने की शक्ति रखता था। तो ये भी सदस्यों में असंतोष का कारण था, मुख्यतः भारतीय सदस्यों में। अब आगे देखेंगे हम 1911 का दिल्ली दरबार। ये सब राष्ट्रीय आंदोलन के द्वितीय चरण में चल रहा है। ब्रिटिश सम्राट था उस समय जॉर्ज पंचम और उनकी रानी थी मैरी। वे जब भारत में आए तो उनके सम्मान में दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया 1911 ईस्वी में। उनके दिल्ली में आने पर यहाँ पे जॉर्ज पंचम ने बंगाल विभाजन रद्द कर दिया गया और राजधानी को कलकत्ता से दिल्ली लाया गया और इसी समय बॉम्बे में गेटवे ऑफ इंडिया बनाया गया। अब बात करते हैं दिल्ली षड्यंत्र केस की। तो 1912 में राजधानी को जब दिल्ली ला रहे थे तो रास बिहारी बोस के नेतृत्व में चांदनी चौक में जो गवर्नर जनरल था होर्डिंग द्वितीय, उसके ऊपर बम फेंका गया और उस मुकदमे में चार लोगों को फांसी दी गई, अवध बिहारी बोस, अमीर चंद्र, बालमुकुंद और बसंत कुमार।
एक अन्य घटना कामागाटा मारू घटना 1914 ईस्वी। तो कामागाटा मारू एक जापानी जहाज़ का नाम था। तो इसमें सिंगापुर में रहने वाला गुरदीत सिंह तीन सौ छिहत्तर भारतीयों को लेकर कनाडा के वैंकूवर बंदरगाह जा रहा था, लेकिन इन्हें कनाडा में प्रवेश नहीं दिया गया। इससे कनाडा में रहने वाले भारतीयों ने इसका विरोध किया और आंदोलन किया और एक तटीय समिति का गठन किया, जिसमें तीन सदस्य थे, बलवंत सिंह, रहीम हुसैन और सोहनलाल पाठक। और अमेरिका में रहने वाले भारतीयों ने भी इनके पक्ष में आंदोलन किया था। जहाज़ वापस जापान के योकोहामा बंदरगाह पहुँचा, लेकिन तब तक प्रथम विश्व युद्ध शुरू हो चुका था, इसलिए अंग्रेज़ सरकार ने जहाज़ को सीधा कलकत्ता लाने का आदेश दिया और बजबज बंदरगाह पर, जो कि कलकत्ता में है, तब भगदड़ मच गई और 18 लोग मारे गए। और इसी को ही कामागाटा मारू जो क्या कहते हैं, कामागाटा मारू घटना कहते हैं इसी को ही। अब आगे हम बात करेंगे होम रूल आंदोलन की, जो कि 1916 ईस्वी में शुरू हुआ था। होम रूल आंदोलन जो है ये एक तो बाल गंगाधर तिलक द्वारा चलाया गया था और एक एनी बेसेंट के द्वारा चलाया गया था। और जो होम रूल आंदोलन है ये आयरलैंड से प्रेरित था, क्योंकि इसे एनी बेसेंट लेकर आई थी, एनी बेसेंट आयरलैंड की ही थी। तो हम देखेंगे तिलक द्वारा चलाया गया होम रूल आंदोलन। तो तिलक ने अप्रैल 1916 में होम रूल लीग की स्थापना की, कहाँ पे? बेलगाम, कर्नाटक में, और अध्यक्ष बनाया जोसेफ बैप्तिस्ता को। और जो तिलक का जो ये होम रूल आंदोलन का क्षेत्र था ये महाराष्ट्र था, बॉम्बे को छोड़कर, कर्नाटक, मध्य प्रांत और बरार। तिलक ने इसमें भाषा के आधार पर राज्यों के गठन की मांग की थी। तिलक ने स्थानीय जो व्यक्तियों की मांग मांगे थी उनको भी होम रूल आंदोलन के साथ जोड़ दिया था और मातृभाषा में प्राथमिक शिक्षा की मांग की थी। तिलक ने रचनात्मक कार्यक्रम प्रारंभ किए थे, जैसे हिंदू मुस्लिम एकता, छुआछूत निवारण, शिक्षा का प्रसार इत्यादि। तिलक ने इसी दौरान समाचार पत्र निकाले, केसरी मराठी भाषा में था और मराठा अंग्रेजी भाषा में था। तिलक की कुछ महत्वपूर्ण किताबें गीता रहस्य, Arctic home of the Vedas. Gokhale की संस्था थी servants of the India society, इसके सदस्यों को तिलक की होम रूल लीग में शामिल नहीं किया जाता था। अब हम बात करेंगे एनी बीसेंट के होम रूल लीग की। इसकी स्थापना सितंबर 1916 में हुई, तिलक की हुई थी अप्रैल 1916 में और एनी बीसेंट वाले की हुई सितंबर 1916 में, जिसका मुख्य केंद्र था अडियार। और इसका जो क्षेत्र था वो तिलक के होम रूल लीग को छोड़कर शेष भारत।
इसमें सचिव बनाए गए जॉर्ज अरेंडुल और जवाहरलाल नेहरू, मोहम्मद अली जिन्ना, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, ये सभी इसके साथ जुड़े हुए थे, एनी बेसेंट वाले होम रूल लीग के साथ। आंदोलन जब आगे बढ़ा और अपनी गति पकड़ने लगा तो फिर अंग्रेजों ने एनी बेसेंट को गिरफ्तार कर लिया, जिसके विरोध में सुब्रमण्यम अय्यर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि छोड़ दी थी। इसके बाद मोंटेग्यू घोषणा, जिसे हम अगस्त घोषणा के नाम से जान जा, जानते हैं, वो 20 अगस्त 1917 को की गई। मोंटेग्यू कौन थे? भारत सचिव। इन्होंने घोषणा की थी कि जल्द ही भारतीयों को स्वशासन का अधिकार दिया जाएगा। जैसे ही ये घोषणा हुई, एनी बेसेंट ने आंदोलन वापस ले लिया और तिलक वैलेंटाइन शिरोल पर मुकदमा करने के लिए लंदन चले गए और वहीं पर 1 अगस्त 1920 को तिलक की मृत्यु हो गई। अब हम देखते हैं होम रूल लीग का महत्व क्या रहा कि एक तो इस राष्ट्रीय आंदोलन ने एक दशक की निष्क्रियता को तोड़ा और एनी बेसेंट के कारण महिलाएं भी इस आंदोलन से जुड़ी, महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा मिला। होम रूल आंदोलन में कई समितियां बनाई गई जिससे राष्ट्रीय आंदोलन को एक संगठनात्मक स्वरूप प्राप्त हुआ। इस आंदोलन में विभिन्न रचनात्मक कार्यक्रम प्रारंभ किए जिन्हें बाद में गांधी जी ने अपनाया। हम गांधी जी के बारे में पढ़ेंगे राष्ट्रीय आंदोलन के तीसरे चरण में। राष्ट्रीय आंदोलन में दूसरी पंक्ति के नेता तैयार हो चुके थे जैसे जवाहरलाल नेहरू और मोहम्मद अली जिन्ना। और आंदोलन के दबाव के कारण 1919 में अंग्रेजों को सुधार करना पड़ा और एक और अधिनियम लाना पड़ा और यह पहला बड़ा जन आंदोलन था जो पूरे भारत में हुआ। अब इसकी हम थोड़ी कुछ कमियां देखते हैं। वो क्या रही कि ये आंदोलन केवल शहरों तक सीमित रहा, गांवों में इसका कोई प्रभाव नहीं था। गरमपंथियों के मुकाबले जो इनकी स्वशासन की मांग थी वो कम थी, क्योंकि गरमपंथी 1906 से ही स्वराज की मांग कर रहे थे। इनके जो रचनात्मक कार्य थे वो भी सैद्धांतिक ही थे, वो लागू नहीं किए जा सके थे। और ये आंदोलन ऐसी एनी बेसेंट जैसे कि गिरफ्तार हो चुकी थी तो अंत में नेतृत्वहीन हो गया था और बिना किसी स्पष्ट परिणाम के समाप्त हो गया था। और भाषा के आधार पर राज्यों का गठन होने से, जैसा कि तिलक ने मांग करी थी, क्षेत्रवाद को बढ़ावा मिलता है, तो ये भी इसकी एक कमी थी। अब इसी कड़ी में हम आगे देखते हैं लखनऊ अधिवेशन 1916। लखनऊ अधिवेशन, जब हमने कांग्रेस के अधिवेशन की बात करी थी तब मैंने बताया था कि यहाँ पर नरम दल और गरम दल इनका ये आपस में मिल जाते हैं और इसी प्रकार जो मुस्लिम लीग है और जो कांग्रेस है उनके बीच भी समझौता हो जाता है।
तो अब नरम दल और गरम दल में समझौते के क्या कारण रहे कि 1907 में क्या जो सूरत विभाजन, जो सूरत अधिवेशन में ये लोग अलग हुए थे, उसके बाद गरमपंथी राष्ट्रीय आंदोलन में अलग थलग हो गए थे और अब वो राष्ट्रीय आंदोलन में शामिल होना चाहते थे और इसके लिए कांग्रेस में होना ज़रूरी था। इसी प्रकार जो नरमपंथी थे उनके जो दो बड़े नेता थे, गोपाल कृष्ण गोखले और फिरोज शाह मेहता, इनकी 1915 में मृत्यु हो चुकी थी। इस कारण नरमपंथी निष्क्रिय होते जा रहे थे और अब उन्हें एक नई ऊर्जा की आवश्यकता थी। और नरमपंथी थे जो 1909 का जो भारत परिषद अधिनियम था उसके सुधारों से संतुष्ट नहीं थे। अब गरमपंथियों की विचारधारा भी बदल चुकी थी। प्रथम विश्व युद्ध के कारण भारतीय जनता परेशान हो गई थी क्योंकि महंगाई की मार बढ़ चुकी थी और अब जनता में से ही जन आंदोलन की मांग उठ रही थी और इन सब के लिए गरम दल और नरम दल का विलय होना जरूरी था। हम देखते हैं लखनऊ समझौते यानी कि मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच समझौता हुआ, उसके क्या कारण रहे। मुस्लिम लीग के क्या कारण थे कि एक तो बंगाल विभाजन रद्द हो चुका था, अलीगढ़ कॉलेज को विश्वविद्यालय का दर्जा प्राप्त नहीं हुआ था, मुस्लिम लीग में उदारवादियों की संख्या बढ़ गई थी जैसे मोहम्मद अली जिन्ना। कांग्रेस ने मुस्लिम लीग की पृथक निर्वाचन की मांग थी उसको मान लिया था। और फिर प्रथम विश्व युद्ध में तुर्की ब्रिटेन के खिलाफ लड़ रहा था और अंग्रेज तुर्की के खलीफा के पद को समाप्त करना चाहते थे, जिससे मुसलमानों में असंतोष था। अब कांग्रेस के क्या कारण थे समझौते के कि कांग्रेस हिंदू मुस्लिम एकता को स्थापित करना चाहती थी जिससे कि राष्ट्रीय आंदोलन का सामाजिक आधार बढ़े। दूसरा, कांग्रेस राष्ट्रीय आंदोलन के धर्मनिरपेक्ष स्वरूप को बनाए रखना चाहती थी। मुस्लिम लीग ने कांग्रेस की मांगे स्वीकार कर ली थी जैसे स्वराज, विधान परिषदों का विस्तार। अब हम देखते हैं लखनऊ समझौते के क्या प्रभाव रहे। इसके सकारात्मक प्रभाव क्या रहे कि हिंदू मुस्लिम एकता स्थापित हुई तो राष्ट्रीय आंदोलन का सामाजिक आधार बढ़ा तथा आंदोलन का जो धर्मनिरपेक्ष स्वरूप है वो स्थापित हुआ। आगे देखें तो समझौते के कारण ब्रिटिश सरकार पर दबाव बनाने में ये लोग सफल रहे। अब इसके कुछ नकारात्मक प्रभाव भी रहे, क्या कि जो पृथक निर्वाचन को इन्होंने अपना लिया था उसके कारण द्विराष्ट्रवाद का सिद्धांत आया जो कि आगे चलकर भारत पाकिस्तान के विभाजन का कारण बना। कांग्रेस ने मुसलमानों का पृथक निर्वाचन स्वीकार कर लिया तो 1919 में फिर सिखों और एंग्लो इंडियन को पृथक निर्वाचन अंग्रेजों ने दिया, जिसका विरोध अब कांग्रेस नहीं कर सकती थी। मुस्लिम लीग को अधिक महत्व देने से हिंदू संगठनों को प्रतिक्रिया करने का मौका मिला और हिंदू मुस्लिम जो एकता भी स्थापित हुई थी वो अल्पकाल के लिए स्थापित हुई थी, इसका कोई दीर्घकालिक फ़ायदा नहीं हुआ। तो इस प्रकार यहाँ पे राष्ट्रीय आंदोलन का दूसरा चरण समाप्त होता है। इसके आगे हम देखेंगे राष्ट्रीय आंदोलन का तृतीय चरण। Thank you very much.